हेलो एंड वेल्कम टो आवार यूट्यूब चैडल मिस्टर और मिस्सिस क्रिगरिया और यह है सेकेंड व्लॉग जो हम लोग बस्तर में बना रहे हैं कि अब पुद्धा आप इस दो आप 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 रहे हैं जाप आप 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 वायों नहीं है अज हम लोग जा रहे है राजमहल जद्वन के सामने और तो का ये। झाल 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 तो हम लोग हैं महल के सामने और यह जो महल है अभी दशरा का ताइम है तो बहुत ही भीड है क्योंकि यह पे गाओ के लोग भी आये हैं बट मोस्टी यह ओपन नहीं होता है इसका सिफ फ्रंट वाला जो रूम है वही ओपन करते हैं यह लोग और बाखी देर ख्लोजिंग अल कि हम लोग है बंतेशवरि मंदीर के सामने और हम लोग है बस्तर के बजार पर यहां पर जब दशरा होता है तो मंदिर के सामने भी बजार बैटता है और आज हम लोग आए हैं बजार गुमने के लिए आज हम लोग जा रहे हैं दंते बाड़ा हम लोग बहुत कम दिनों के लिए हैं जगदलपुरा हुए थे तो सोचे कि दंते बाड़ा दर्शन करके आ जाए कर दो हम लोग पहुच चुके हैं दंते बाड़ा दंतेश्वरी माता जी का मंदीर और जस्ट हम लोग दंतेश्वरी मंदीर के सामने हैं अभी नारियल ले रहे हैं और जाएंगा भी अंधर कर दो कर दो कर दो झाल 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 यह जो है यह 52 शक्ति पीठ में से एक शक्ति पीठ है जो शक्ति मा का जो सती मा का दाद गिरा था जहां पे और वही प्लेस है यह दंतेश्वरी देवी और इस जगा का नाम पड़ा है दंतेश्वरी माता के उपर तो दंतेवाडा यह जगा है और यह 80 किलो मेटर है फ्रॉम जगदलपुर और जगदलपुर और अंदर का पिक मैं नहीं दिखा पाया विकॉस गर्वग्री में केमरा ले जाना एलाव नहीं था जो भी चित्ता भी मैं कवर का पाया अपने तरब से मैंने कावत किया इस वीडियो पर और यह जो टेंपल है वह शंकिनी और डंकिनी जाता है ऐसा बोलते हैं ठीक है वो एक जाते है नहीं चयकर रहा है वह अर्य जगह पर जाके मिल जाती है यहीं संगम है यहां पर पीछे पर हम दिखाते हैं यह जो है बुरीज इस तीची बिरेज है वह उसी नदी पे पिच है तक यह मीन की कूल रेवी है बसतर कुप और ये काकात्या रूलर्स ने बनाया था, तीन सेंचुरी का टेंपल है, जो बहुत ही पुराना है, और एक्चली ये पूरा स्टोन पे बना हुआ है, जो देवी का मेन मूर्ती है, वो भी एक ब्लाक स्टोन में बना हुआ है, बहुत ही अच्छा एरिया है यहां पे, और पुरा पहाड के बीच में घिरा हुआ, बहुत ही शान्ती है यहां